जय हिंदी। एक सैनिक ने क्या खूब लिखा है कि किसी गजरे की खुशबू को महकता छोड़ आया हूं, किसी गजरे की खुशबू को महकता छोड़ आया हूं, मेरी नन्ही सी चिड़िया को चहकता छोड़ आया हूं, मुझे छाती से अपनी तू लगा लेना ए भारत मां, मैं अपनी मां की बाहों को तरसता छोड़ आया हूं, मैं अपनी मां की बाहों को तरसता छोड़ आया हूं। हेलो नमस्कार, जय हिंद मेरे देश के भावी फौजियों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं सभी नौजवान, सभी सोल्जर बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम, अपने ट्रेड की बहुत ही अच्छी शानदार तरीके से गजब आप तैयारी कर रहे होंगे। एग्जाम तक इसी जोश जुनून जज्बे के साथ पढ़ाई करना है और फौज के पेपर को अच्छी रैंक के साथ फतेह करना है, चाहे कितने भी मेहनत क्यों ना करनी पड़े। आप सभी की तैयारी है, ये बहुत ही अच्छी तैयारी है और इसी तैयारी को और मजबूत करने के लिए आज आप सभी का होगा पूरे 50 प्रश्नों का ब्रह्मास्त्र मॉडल टेस्ट पेपर। देखते हैं आपकी तैयारी कैसी है, जिसके अंदर सामान्य ज्ञान, विज्ञान, मैथ और रीजनिंग के बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। हमारे सीट, पेन, कॉपी साथ में लेकर बैठना है। इस टेस्ट का जो टारगेट है ये 38 प्लस का रहेगा। अगर आप ईमानदारी से 38 प्लस का बिल्कुल राइट जवाब देते हैं तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। बस एग्जाम तक आपको एनर्जी, जोश, जुनून, एनर्जी के साथ आपको पढ़ाई करना है और फौज के पेपर को अच्छी रैंक के साथ फतेह करना है, भारत मां की रक्षा करना है और दुश्मनों का धुआं धुआं करना है। एक मोटिवेट बात आपको कहते हैं कि कुछ तो बात है मेरे देश की मिट्टी में, कुछ तो बात है मेरे देश की मिट्टी में, सरहदें कूद के आते हैं आतंकी भी यहां दफन होने के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस बेहतरीन सेशन की। सभी को नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे, प्रणाम। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन कहता है सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। ऑप्शन है अशोक, अकबर, हुमायूं, नरसिंहन, देववर्मन। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल बहुत बढ़िया गुरुजी। ऑप्शन ए इसका राइट होगा। सांची के स्तूप का निर्माण अशोक ने करवाया था। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है ओणम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डेफिनेट आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओणम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल।
बिल्कुल शाबाश, ऑप्शन डी जिन्होंने लॉक किया है ऑप्शन डी बता रहे हैं केरल, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 3 अक्टूबर, 14 सितंबर, 9 नवंबर, 24 फरवरी। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? बिल्कुल गुरुजी 14 सितंबर को मनाया जाता है हिंदी दिवस, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है भारत का प्रथम वाइसराय कौन था? भारत का प्रथम वाइसराय कौन था? Lord Canning, Lord Curzon, Lord Wavell, Lord Mountbatten. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बिल्कुल शाबाश, लॉर्ड कैनिंग ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है भारतीय संविधान में कुल कितने मौलिक अधिकार उल्लेखित है? 10, 6, 8, 4। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कुल कितने मौलिक अधिकार उल्लेखित है? शाबाश, ऑप्शन इसका बी राइट होगा। ऑप्शन बी जो नौजवान बता रहे हैं 6, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। गुरुजी 6 कौन कौन से हैं एक बार बता दीजिए ताकि हमें याद हो जाए। पहला है आपका समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार, और लास्ट है संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32 में। ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है नीति आयोग का निर्माण इनमें से किस संस्था के स्थान पर किया गया? चार ऑप्शन आपके पास है, आप सभी नौजवानों को इसका राइट आंसर बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में डेफिनेट पूछा जाएगा। बिल्कुल शाबाश, गजब की तैयारी है। ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं योजना आयोग, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है भारत में तुगलक वंश के बाद कौन सा वंश शासन में आया? खिलजी वंश, गुप्त वंश, सैयद वंश, मुगल वंश। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इतनी गजब की ट्रिक बताएंगे क्योंकि यहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। गुरुजी ट्रिक क्या है बताइए, हमें नहीं पता है कि तुगलक वंश के बाद कौन सा शासन आया था। इसकी ट्रिक आपको नोट करना है, गुखी तू से लो, गुखी तू से लो। अपनी रफ कॉपी के अंदर नोट कर लेना, 2 नंबर देके जाएगी आपको ये ट्रिक। गुखी तू से लो, ये इसकी ट्रिक है। यहां से गु से बनेगा गुलाम वंश, खी से बनेगा खिलजी वंश, तू से बनेगा तुगलक वंश, से से बनेगा सैयद वंश, लो से बनेगा लोदी वंश। आपको यहां पर पूछा है तुगलक वंश के बाद कौन सा वंश आता है। आप देख सकते हैं गु की तू से लो, तुगलक के बाद में कौन सा है? से, सैयद वंश। तो ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं सैयद वंशी, बिल्कुल राइट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया, शाबाश। नेक्स्ट है, राज्यसभा के सदस्य कितने वर्ष की अवधि के लिए चुने जाते हैं? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। राज्यसभा के सदस्य कितने वर्ष की अवधि के लिए चुने जाते हैं? बिल्कुल छह वर्ष के लिए चुने जाते हैं। ऑप्शन इसका ए बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विवाह दिवस कब मनाया जाता है? 12 जनवरी, 2 फरवरी, 11 मार्च, 9 दिसंबर। राष्ट्रीय विवाह दिवस कब मनाया जाता है? बिल्कुल 12 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय विवाह दिवस। नेक्स्ट है, अशोक ने तृतीय बौद्ध संगीति कहां बुलाई थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 90% सोल्जर इसके अंदर कंफ्यूज होते हैं। अशोक ने तृतीय बौद्ध संगीति कहां बुलाई थी? पाटलिपुत्र, वैशाली, राजगृह, कुंडलवन। गजब का क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बिल्कुल शाबाश गुरुजी, हम कंफ्यूज नहीं होंगे, हम फौज के नौजवान हैं। बिल्कुल ऑप्शन इसका ए जो नौजवान बता रहे हैं पाटलिपुत्र, बिल्कुल राइट बता रहे हैं। गुरुजी एक बार सभी बता दीजिए ताकि हमारा रिवीजन हो जाए। बिल्कुल शाबाश। देखिए प्रथम जो बौद्ध संगीति है यह राजगृह में हुई थी, यह आपको ध्यान रखना है। द्वितीय वैशाली में हुई थी, तृतीय आपको बता दिया पाटलिपुत्र में, और चतुर्थ है ये कुंडलवन। क्लियर है, यह आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? कम जनसंख्या वाला राज्य आपको पूछा है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बिल्कुल ऑप्शन बी की तरफ जितने भी नौजवान बता रहे हैं सिक्किम, बिल्कुल राइट बता रहे हैं, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? आठ, नौ, दस, ग्यारह। हॉकी की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? बिल्कुल ग्यारह, ऑप्शन इसका डी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है, सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह, शाबाश, बुध इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी जो नौजवान बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, वायुमंडलीय दाब मापने का पैमाना है डेकामीटर, वोल्टामीटर, मिलीमीटर, बैरोमीटर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल बैरोमीटर इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? ऋग्वेद, मनुस्मृति, मुंडकोपनिषद, इनमें से कोई नहीं। सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? बिल्कुल शाबाश, मुंडक उपनिषद, ऑप्शन इसका सी राइट होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये नोट कर लेना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट पार्ट बी के अंदर हम जीएस के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे। पार्ट सी में मैथ्स और रीजनिंग के बहुत ही अच्छे क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे, जहां से आपके एग्जाम में डेफिनेट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन जितने भी हिंदुस्तान के नौजवान हमें सुन पा रहे उतने क्या नहीं है गुरुजी, लाइक नहीं है, हमने कर दिया, हमारे दोस्त ने नहीं किया। तो उठाइए ए के फोर्टी सेवन बेक आके एक सेकंड के अंदर जितने भी कर्म योद्धा हमें सुन पा रहे हैं सेशन को लाइक कीजिए, और जिसने शेयर नहीं किया है ईमानदारी से पूरे हिंदुस्तान के नौजवानों के पास क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए। जितने भी आपने ग्रुप्स बना रखे हैं इंडियन आर्मी के नाम से, गोली से भी तेज उनके अंदर शेयर होना चाहिए। उसके बाद देखिए साइंस मैथ रीजनिंग का धुआं धुआं करते हैं, आपके बार फौजी बना के छोड़ेंगे आपको, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। इसलिए जितना दम है उतना लगाइए। हो चुका आगाज रण का, युग बदलने की तैयारी है, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष रात और दिन जारी है। ये वक्त ये मौका हाथ से नहीं जाना चाहिए। हम सभी किसान के बेटे हैं, मध्यम वर्ग से हम बिलोंग करते हैं, इसलिए सबसे आसान और हम अपनी मेहनत के साथ इसी सेना के अंदर भर्ती हो सकते हैं। और फौज के अंदर आप सभी को पता है कितनी शानदार अच्छी डिफेंस की सर्विस है, ये आप सभी को पता है। इसलिए हो जाइए तैयार, मुकाबला टक्कर का होगा, एग्जाम है, वो लेवल वही रहेगा, लेकिन नौजवानों का लेवल है ये इंक्रीज हो गया है, बढ़ गया है। इसलिए अच्छे लेवल के क्वेश्चन तैयार कीजिए, नॉर्मल क्वेश्चन तो सभी पढ़ते हैं। क्लियर है? रात और दिन मेहनत कीजिए, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा और गलत भी नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन कहता है इनमें से कौन उष्मा का मात्रक नहीं है? कैलोरी, किलो कैलोरी, जूल। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और ऑप्शन इसका बहुत सारे नौजवान ए बता रहे हैं, बिल्कुल शाबाश। नेक्स्ट है पेनिसिलिन की खोज किसने की? Louis Pasteur, Alexander Fleming, Robert Koch, इनमें से कोई नहीं। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, बिल्कुल शाबाश। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी जो नौजवान बता रहे हैं अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, बिल्कुल राइट बता रहे हैं, शाबाश, आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए। नेक्स्ट कहता है ब्लड प्रेशर, रक्तचाप मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
बिल्कुल गुरुजी स्पिग्मोमैनोमीटर इसका राइट आंसर होगा, शाबाश। नेक्स्ट है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है कूलाम, ओम, टेस्ला, एम्पियर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक बिल्कुल टेस्ला इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है, वायुमंडलीय दाब मापते हैं लैक्टोमीटर, थर्मामीटर, वोल्टमीटर, बैरोमीटर। वायुमंडलीय दाब बिल्कुल बैरोमीटर से मापा जाता है। नेक्स्ट है, पौधों का हरा रंग किसके कारण होता है? गजब का क्वेश्चन है, पौधों का हरा रंग किसके कारण होता है? फौज के पेपर में आप जब बैठो तो एक क्वेश्चन को दो बार पढ़ना है, आपको बार बार कहते हैं। और हमेशा आप जो 50 क्वेश्चनों का टेस्ट लगाते हैं, चाहे एप्लीकेशन में लगाओ चाहे आप यूट्यूब पे लगाओ, ओमार शीट में आप लगाने की कोशिश कीजिए ज्यादा से ज्यादा, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। जो फौज की ओमार शीट आपके सामने आएगी तो आपको घबराहट बिल्कुल भी नहीं होगी, क्योंकि आपकी तैयारी और प्रैक्टिस इतनी मजबूत रहेगी कि आराम से आप पेपर को उड़ा दोगे। 60 मिनट के पेपर को आप 35 या 40 मिनट के अंदर करके बैठ जाओगे, ये हम आपको दावे के साथ कहते हैं। इसका राइट आंसर बताइए। बिल्कुल क्लोरोफिल इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग को रासायनिक कारखाना कहा जाता है? Chemical factory. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग को रासायनिक कारखाना कहा जाता है? बिल्कुल ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं यकृत, लीवर, बिल्कुल राइट बता रहे हैं, शाबाश। नेक्स्ट है, नेत्रदान में नेत्र का कौन सा भाग दान किया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, नेत्रलेंस, पुतली, कॉर्निया, आयरस। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल गुरुजी कॉर्निया दान किया जाता है, ऑप्शन इसका सी राइट होगा। नेक्स्ट है, परमाणु नाभिक के अवयव है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और आज आपको हमने एच डब्ल्यू का क्वेश्चन नहीं दिया है, तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, नोट कीजिए। पूरी क्लास देखने के बाद कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आना चाहिए, गोली से भी तेज। नेक्स्ट है, तरंग दैर्ध्य की इकाई क्या है? हर्ट्ज, एंगस्ट्रॉन्ग, जूल, डेसिबल। तरंग दैर्ध्य की इकाई आपको बताना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जैसे ही आपकी एग्जाम की डेट क्लियर होगी 100% तब देखना आप मैराथन क्लासें चलेगी आपकी ऑब्जेक्टिव के रूप में इतने शानदार गजब के आपको सेशन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। साथ में एग्जाम के 5 दिन पहले ब्रह्मास्त्र प्रश्न भी आपको देंगे जो फौज के पेपर को नस्ते नाबूद करेंगे। तरंग दैर्ध्य की इकाई बिल्कुल एंगस्ट्रॉन्ग, ऑप्शन इसका बी जो नौजवान बता रहे हैं बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, पीलिया रोग मानव शरीर के किस अंग से संबंधित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल बहुत बढ़िया।
गुरुजी यकृत होगा। क्वेश्चन को आते ही उड़ा दिया, ऑप्शन इसका सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है, पृथ्वी अपनी दूरी पर किस ओर घूमती है? पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व, ऊर्ध्वाधर, क्षैतिज। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल पश्चिम से पूर्व, ऑप्शन इसका बी राइट होगा। नेक्स्ट है, आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। मात्रक से संबंधित आपके एग्जाम में डेफिनेट एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। बिल्कुल ऑप्शन डी जो नौजवान बता रहे हैं हटराज जी बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट है, मरकरी का, मरकरी का आपको प्रतीक चिन्ह बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मरकरी का प्रतीक क्या होता है? N A K P B H G, mercury पारा, गुरुजी एच जी हमें याद आ गया, ऑप्शन इसका डी राइट होगा, शाबाश। नेक्स्ट है, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? गजब का क्वेश्चन है, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? बिल्कुल बहुत बढ़िया, शाबाश। माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है कोशिका का पावर हाउस, शाबाश। और अब आपके बीच आ रहे हैं मैथ के बादशाह मैथ्स गुरु, जो मैथ को करेंगे नस्ते नाबूद, मैथ का करेंगे धुआं धुआं। इससे पहले एक बार आप टाइम टेबल देख लीजिए। Army Study application का जो आपका टाइम टेबल है, आपकी क्लासें इंक्रीज है, क्लासें बढ़ा दी गई है कि एग्जाम तक आपकी मजबूत तैयारी हो जाए, और फिर यही टीचर आपका कंप्लीट सिलेबस करवा के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों की मैराथन क्लासें लेके आएंगे, जिससे आपकी और मजबूत बेहतरीन तैयारी होगी। आपको पता चलेगा कि इस टॉपिक से ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। क्लियर है? सफलता है ये मेहनत करने वालों पर फिदा होती है। ये टाइम टेबल है, आप देख सकते हैं। दो बजे से चार बजे तक फिजिक्स होती है, चार से साढ़े पांच मैथ होती है, साढ़े पांच से साढ़े छह नर्सिंग की बायोलॉजी क्लास होती है, साढ़े छह से साढ़े सात जीडी ट्रेडमैन वालों की बायोलॉजी क्लास होती है। सभी टीचर अलग अलग पढ़ाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। रात को आठ से नौ इंग्लिश की लाइव क्लास होती है क्लर्क वालों के लिए, नौ से दस बजे ब्रह्मास्त्र जीके की क्लास होती है सभी के लिए। रोजाना मॉडल टेस्ट पेपर जो मंडे टू फ्राइडे मिलेंगे, और ये क्लासें मंडे टू सैटरडे चलेगी, ये आपको ध्यान रखना है। सुबह आठ बजे ऑफलाइन टेस्ट, नौ बजे ऑनलाइन रैंकिंग टेस्ट और दस बजे मैथ का टॉपिक वाइज टेस्ट ये मिलेगा। जिसकी तैयारी अभी भी कमजोर है, application डाउनलोड कीजिए, उसके अंदर फर्स्ट में आपको दिखाई देगा पचास दिनों का स्पेशल ब्रह्मास्त्र बैच, उसके अंदर ऐड हो जाइए और रात और दिन मेहनत कीजिए। इस दुनिया में नहीं है जो आपका सिलेक्शन रोक सकता है। अगर आपके रगों में खून नहीं जुनून दौड़ता है तो हो जाइए अभी से तैयार, पेन और कॉपी लीजिए और एग्जाम तक नॉन स्टॉप आप पढ़ाई कीजिए, सिलेक्शन हंड्रेड प्रतिशत होगा। अब आपके बीच आ रहे हैं मैथ के गुरु। जय हिंद, वंदे मातरम।
जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, मैं आपका Army Study live classes में स्वागत करता हूं। फिर से हम हाजिर आपके लिए टेस्ट पेपर लेकर। तो मेरे भाई हो जाइए तैयार आज के टेस्ट पेपर के। हम क्या करेंगे, धुआं धुआं करेंगे। देखना कितना यही आकलन करना, कितनी तैयारी करनी है, कितनी तैयारी बाकी है, क्योंकि अभी टाइम है तो हम आराम से आकलन कर सकते हैं और पेपर में अच्छी रैंक के साथ हम क्या कर सकते हैं, फौज के पेपर को फतेह कर सकते हैं। ठीक है, हो जाइए तैयार। आज का पहला क्वेश्चन, चलो भाई साहब, ठीक है जी, ये लो पहला क्वेश्चन आया है, सीधा सीधा प्रतिशत का क्वेश्चन हमें देखने को मिला है। तो प्रतिशत के क्वेश्चन की हम चर्चा करेंगे। क्या बोला देखो, आ जाओ। प्रश्न आपका है, बड़ा प्यारा प्रश्न है, पढ़िए जवाब दीजिए, तब तक मैं एक बार ये सेट कर लेता हूं। ठीक है, अच्छा जी, जिससे आपको तकलीफ ना आए मेरे सिरों। ठीक है, ये लो, ये मेरा सेट हो चुका है। आ जाओ। एक कर्मचारी का वेतन, एक कर्मचारी का वेतन पहले पांच परसेंट बढ़ता है और फिर पांच प्रतिशत घटता है, उसके वेतन में कितना परिवर्तन हुआ, हमें परिवर्तन बताना है कि कितना परिवर्तन हुआ। तो गुरुजी सौ मान लेते हैं, सौ मान लिया सर, सौ पे कितना हो गया सर, एक सौ पांच हो गया सर। फिर क्या करनी है सर, कमी करनी है। फिर क्या करनी है मेरे सरों, कमी करनी है। बोलोगे हाँ सर एक सौ पांच हो गया, ये तो वृद्धि कर दी। अब घटता है कितना, पांच परसेंट। बोलोगे सर एक सौ पांच इंटू पिचानवे बटा सौ। बोलोगे जी गुरुजी कोई तकलीफ वाली बात नहीं है सर, कैंसिल कर दो। जैसे आप कैंसिल करोगे तो बोलोगे सर क्या आने वाला है, ये तो आ जाएगा इक्कीस और ये कितना आ जाएगा सर, बीस आ जाएगा, बीस। बोलोगे हाँ सर कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ठीक है, अब इसके बाद में आप बोलोगे कि सर क्या कि ये तो पाँच से कैंसिल किया कितना है, इक्कीस आया, और इसको पाँच से कैंसिल किया बीस आया, पाँच से कैंसिल करेंगे ये कितना आएगा, उन्नीस आएगा, और पाँच से कैंसिल करेंगे कितना आएगा सर, चार। तो गुणा करवाओ, इनको गुणा करवा के भाग दो मेरे भाई। ठीक है, बोलोगे सर उन्नीस से कम उन्नीस बच कितना गया, बोलोगे सर उन्नीस से कम उन्नीस बच गया आ, नौ आ जाएगा, एक बच गया, उन्नीस दूना अड़तीस, अरे कितना हो गया, उनचालीस हो गया। इसमें किसका भाग दो, चार का भाग दो, तो चार का भाग दोगे तो चार नाम कितना आएगा सर, छत्तीस आएगा, चार नाम छत्तीस, फिर बच गया कितना सर, तीन, चार नाम छत्तीस, फिर कितना बच गया सर, तीन, चार सत्ते अट्ठाईस, पिचहत्तर। बोलोगे सर कितना आया, उनचालीस सॉरी निन्यानवे पॉइंट पिचहत्तर। पहले सौ था, अब निन्यानवे पॉइंट पिचहत्तर हो गया सर। कितना परिवर्तन हुआ, पॉइंट पच्चीस का परिवर्तन हुआ। कौन सा ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही है। यही हमारा क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलोगे हाँ सर कोई तकलीफ वाली बात नहीं है, हम कर लेंगे। ठीक है जी, अच्छा जी, आगे चलो। फिर अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, ये लो, एक रेलगाड़ी का प्रश्न देखने को मिला भाई साहब, रेलगाड़ी। ठीक है जी सर, तो एक बस का वेग बहत्तर किलो, वेग बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, पांच सेकंड में बस द्वारा तय की गई दूरी। तो भाई साहब दूरी, अरे गुरुजी दूरी बराबर क्या होता है? दूरी बराबर होता है चाल इंटू समय, चाल इंटू क्या होता है? समय होता है सर, ठीक है सर। चाल कितनी है? चाल है बहत्तर, बहत्तर को चेंज करना पड़ेगा ना, पांच बटे अट्ठारह। जी गुरुजी कर लो चेंज, इंटू बोलोगे सर हाँ कितने सेकंड में? सर बोलोगे सर फाइव सेकंड में, तो मैंने फाइव सेकंड लगा दी। बोलोगे सर अठारह चौक कितना हो गया सर? बहत्तर हो गया। तो पचम पच्चीस और पच्चीस चौक कितना हो गया सर? सौ मीटर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। भाई साहब मान गया, आपने क्या कर दी है, धुआं धुआं कर दिया पेपर की। वाह सर वाह, क्या बात है। आगे चलते हैं, ठीक है जी। प्रकाश और महेंद्र की वर्तमान उम्र का अनुपात पांच अनुपात चार है। तीन वर्ष के बाद उनकी उम्र ग्यारह से नौ हो जाती है। प्रकाश की उम्र बताइए वर्तमान में कितनी है भाई साहब? प्रकाश की उम्र बतानी है पक्का? जी गुरु जी उम्र बता देंगे, ठीक है, उम्र बता दो भाई। आप बोलोगे सर प्रकाश और इसका है ग्यारह अनुपात नौ, बोलोगे सर ग्यारह अनुपात नौ, बोलोगे जी गुरु जी कितना बनाना है? बोलोगे सर पांच अनुपात चार है ना पहले तो, पांच अनुपात चार है पहले तो, और उसके बाद में कितना बनाना है? ग्यारह अनुपात नौ बनाना है। कितने साल में बनाना है सर? तीन साल बाद में बनाना है। कितने साल बाद में बनाना है सर? तीन साल बाद में। तो तिरछा गुणा करवा के करो भाई। देखो नौ पंजे पैंतालीस, ग्यारह चौक चौवालीस, तो चौवालीस और पैंतालीस का अंतर कितने का है सर? एक का अंतर आया। ग्यारह तिया तैंतीस, और बोलोगे सर नौ तिया सत्ताईस, आप बोलोगे हाँ सर, तो बोलोगे ग्यारह तिया तैंतीस, नौ तिया सत्ताईस, तो मेरे सेरो तैंतीस और सत्ताईस में जो आपका अंतर आ रहा है वो कितने का अंतर आ रहा है सेरो? बोलोगे सर तीन का ही, तीन का ही छह का अंतर आ रहा है, तो मैं लिख देता हूं एक बराबर छह। किसकी पूछी है भाई साहब? प्रकाश की पूछी है। तो प्रकाश का कौन सा है? पहला है। बोलोगे हाँ सर, तो प्रकाश से गुणा करवा दो। बोलोगे सर जैसे ही छह से गुणा करेंगे आंसर कितना आ जाएगा? थर्टी। जाके ऑप्शन में नहीं है, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर हमारा एग्जाम क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ मेरे किसी भाई को कोई तकलीफ, कोई प्रॉब्लम है तो बता सकते हो जी। चलें आगे, चलो सर ठीक है जी, आगे चलते हैं। अब आप बोलोगे कि सर यहां से देखें तो अगला क्वेश्चन आपका क्या आने वाला है? ये आया, और ये तो किसका प्रश्न आया मेरे सिरो? ये तो आ गया परसेंटेज का प्रश्न। तो देखो ध्यान से सुनना, सीधा सीधा देखो, कोई नंबर है, कोई नंबर है, ये नंबर है, इस नंबर का 16% है ना 128 है, डायरेक्ट कर रहा हूं ध्यान से रखना। कोई नंबर है, उस नंबर का 16% कितना होता है सर? 16% है ना वो 128 होता है। Yes right, this correct answer, ठीक है जी। आप बोलोगे सर एक बराबर कितना आएगा? सर भाग दे दीजिए, 128 बटा कितना आएगा? 16। सर मुझे किसका मान चाहिए? मुझे 125 का चाहिए, तो 125 से गुणा करवा दीजिए, जो चाहिए उससे गुणा करवा दो। बोलोगे सर 128 बटे सोलह इंटू एक सौ पच्चीस। जी गुरु जी अरे सर भाग कितनी बार जा रहा है? ये भाग जा रहा आठ बार। ये भाग कितनी बार जा रहा है मेरे शेरों? ये भाग जा रहा आठ बार। बोलोगे हाँ सर। अब आप पच्चीस, एक सौ पच्चीस को आठ से गुणा करोगे ना, कितना आने वाला है शेरों? हजार आपका करेक्ट आंसर आने वाला, हजार आपका करेक्ट आंसर आने वाला है। कौन सा ऑप्शन सही है? ए ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट आंसर है। उम्मीद करता हूं किसी को कोई तकलीफ वाली बात नहीं होगी। ठीक है जी सर। अच्छा जी आगे चले। <coughs> पांच नंबर, ये लो, ये ब्याज का प्रश्न आया। <coughs> ब्याज क्या कहता है? ब्याज ब्याज कहता है, ठीक है, दिस इज ए ब्याज, ठीक है। प्रश्न दिख रहा होगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होगी, ठीक है जी। <clears throat> देखो, एक व्यक्ति बैंक से बारह प्रतिशत प्रतिवर्ष के साधारण ब्याज पर ऋण लिया, तीन वर्ष के बाद उसे केवल उस अवधि के लिए चौवन सौ रुपए का ब्याज का भुगतान किया, ठीक है, ब्याज का भुगतान किया, तो कितने रुपए का ऋण लिया था? अरे मेरे शेरों सुनो, एक साल में ये बारह प्रतिशत प्रतिवर्ष का मतलब होता है, बारह प्रतिशत प्रतिवर्ष का मतलब होता है एक साल का बारह रुपए। कितने साल का? एक साल का बारह रुपए। तो आप बताओ एक साल का ब्याज बारह है तो तीन साल का कितना ब्याज होगा सर? छत्तीस। बोलोगे हाँ सर छत्तीस ब्याज होगा। प्रश्न कह रहा है छत्तीस ना होगा, कितना होगा सर? चौवन सौ होगा। कितना होगा सर? चौवन सौ। एक बराबर निकालोगे तो बोलोगे कि सर चौवन सौ है, तो बोलोगे हाँ सर छत्तीस का भाग दे दो और टोटल निकालने के लिए भाई साहब सौ से गुणा करवा दो। जी गुरुजी देखो अठारह दूनी छत्तीस, अठारह ती चौवन सर ठीक है। फिर कैंसिल करोगे कितना आएगा मेरे शेरों? ये आ जाएगा कितना? पंद्रह। बोलोगे डेढ़ सौ। बोलोगे सर गुणा करोगे आंसर कितना आएगा? पंद्रह हजार आपका करेक्ट आंसर आने वाला है। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन आपका क्या आने वाला है? पंद्रह हजार एकदम करेक्ट आंसर आने वाला है। बताओ किसी भाई को, बिल्कुल आपने तो क्या मचा दी, आंसू धुआं धुआं मचा दी, ठीक है। बिल्कुल मेरे शेरों ऐसे पढ़ते रहना, ऐसे मेहनत करनी और अब की बार फौज के पेपर का क्या करना है, फतेह करना है और अच्छी रैंक लेकर आनी है, ठीक है जी। छठा नंबर का क्वेश्चन आ चुका है हमारे पास। छठा नंबर का क्वेश्चन देखिए मेरे शेरों, आ जाओ चल जाओ, ठीक है। देखना अब आपको पहले तो अलग अलग अनुपात दे रखा है, एक जगह अनुपात निकालो। पहले तो अलग अलग अनुपात दे रखा है, आपको एक जगह अनुपात निकालना पड़ेगा। बोलोगे जी गुरुजी अलग अलग अनुपात है तो एक जगह अनुपात निकालो। कैसे सर? देखो बोलोगे सर पहली संख्या और अनुपात सेकंड संख्या अनुपात थर्ड संख्या। बोलोगे जी गुरुजी ठीक है। अब यहां से मैं बोलूं, बोलोगे कि सर पहली और दूसरी का अनुपात कितना है सर? दो अनुपात तीन है, ठीक है मेरे सरोजी।
दूसरी का कितना है सर? पांच अनुपात आठ है, तो मैंने लिख दिया पांच अनुपात आठ लिख दिया। ठीक है गुरुजी, ये देखो ये जगह खाली है ना सेरो, ये जगह खाली है ना सेरो, इसका पड़ोसी तीन आएगा और इसका कौन आएगा सर? पांच आएगा। ठीक है, तो ये कितना हो गया मेरे सेरो? ये दस हो गया। ये कितना हो गया सर? पंद्रह हो गया। सर ये कितना हो गया सर? अट्ठारह हो गया। सॉरी कितना हो गया? चौबीस हो गया। बोलोगे हाँ सर, कोई तकलीफ वाली बात है नहीं है, गुणा करवा देते हैं। अर्थात पहली संख्या कितनी है? दस, दूसरी संख्या कितनी है? पंद्रह, तीसरी संख्या कितनी है? चौबीस। प्रश्न कह रहा है तीनों का योग अट्ठानवे है, तो अपने योग करो कितना होगा? दस दस बीस, बीस बीस चालीस, उनचास। बोलोगे हाँ सर। आप बोलोगे सर इनका योग उनचास है। प्रश्न कह रहा रे उनचास नहीं है, अट्ठानवे है भाई साहब, अट्ठानवे। एक बराबर कितना आ जाएगा? दो आ जाएगा। एक बराबर कितना आ जाएगा? दो। तो दूसरी संख्या निकाल लीजिए, तो दूसरी संख्या से गुणा करवा देंगे, आंसर कितना आएगा सर? थर्टी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि कौन सा ऑप्शन सही है? ए ऑप्शन आपका सही है। कभी भी अलग अलग अनुपात दे दे तो आपको क्या काम करना पड़ेगा? बोलोगे सर अलग अलग दे देना तो पहले अनुपात को एक जगह करना पड़ेगा, उसी के बाद में हम धन का बंटवारा कर सकते हैं, अन्यथा धन का बंटवारा बिल्कुल भी नहीं कर सकते। ठीक है जी, <clears throat> आ जाओ। देखो ये सात नंबर हमने नंबर सिस्टम का प्रश्न लिया है मेरे सर, नंबर सिस्टम का प्रश्न लिया है। देखो नंबर सिस्टम में क्या बोला है, समझिए ध्यान से सुना, अभी हम इसको मिटा देंगे, ठीक है, धुआं धुआं कर देंगे इसकी, ठीक है जी। बताओ जल्दी से। देखो बोला प्रश्न क्या, प्रश्न बोला एक संख्या को 136 से विभाजित करने पर 36 शेषफल आता है। ध्यान से सुनना, ये मैंने आपको बता रखा कि कोई नंबर है, उस नंबर को 136 से डिवाइड करते हैं, एक नंबर है उस नंबर को 136 से डिवाइड करते हैं तो 36 शेषफल आता है। ठीक है सर, आप बोलोगे हाँ। उसी नंबर को अब 17 से डिवाइड करना है, उसी नंबर को किससे डिवाइड करना है सर? 17 से डिवाइड करना। बोलोगे हाँ सर। आप बोलोगे इसको डिवाइड करने से पहले ये चेक करना कि इसका इसमें भाग जाता है या नहीं जाता है। बोलोगे सर से 136 में 17 का भाग जाता है, फिर भाग जाता है तो कुछ मत सोचो, डायरेक्ट भाग दे दो। 36 में 17 का डायरेक्ट भाग दे दो, 17 दूनी 34, तो बोलोगे सर शेषफल कितना बचेगा? दो शेषफल बचेगा, जो कि कौन सा ऑप्शन सही है? डी ऑप्शन सही है। यदि 17 का भाग पहले इनमें देख के देखना, यदि जाता है तो फिर ऐसा नहीं करना, आपको क्या कर देना, शेषफल में डायरेक्ट भाग दे देना। 36 में 17 का भाग देंगे, शेषफल कितना आ जाएगा? दो। यही हमारा क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलोगे जी सर, ठीक है, अच्छा जी आगे चलें, चलो देखो अब आगे चलते हैं, ठीक है जी। आठ नंबर पे आ जाओ। देखो आठ नंबर हमने मिश्रण से अब की बार अच्छा प्रश्न लेने की कोशिश की है, ठीक है जी, अच्छा शानदार क्वेश्चन, ठीक है, थोड़ा सा मेहनत जरूर करनी है यहाँ पे, ठीक है जी मेरे सर आ जाओ।
देखो बोला क्या, देखो 10 लीटर सल्फ्यूरिक एसिड में पानी और एसिड का अनुपात एक अनुपात चार है। समझना, बोलोगे जी गुरुजी, आप बोलोगे सर एक तो एसिड है, एक तो क्या है, ध्यान से सुनना, एसिड है और एक क्या है सर, एक वाटर है। एसिड और वाटर का रेशियो एक अनुपात चार है, एक अनुपात चार है सर, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर ये टोटल कितना 10 है, तो आप बोलोगे सर ये 5 हो गया, टोटल 5 है, प्रश्न कह रहा है 5 नहीं है, कितना है 10 है, तो मैंने 10 लगा दिया। एक बराबर कितना आया सर, एक बराबर आया 2। तो इसका मतलब हमारा सल्फ्यूरिक एसिड है ना, वो तो कितना है सर 2 है, वो तो कितना है 2। आप बोलोगे सर उसके अंदर कितना है वाटर, वाटर कितना है 8 है, ठीक है, ये है। आगे क्या बोला, कितना एसिड, एसिड जोड़ने पर पानी और एसिड का अनुपात एक अनुपात पांच होगा, मतलब पानी का और सॉरी आपने उल्टा दे रखा है क्या रेशियो, 10 लीटर सल्फ्यूरिक एसिड में पानी, ये मतलब ये वाला तो पहले वाला तो पानी है, ठीक है ना, पहले वाला तो क्या है पानी है, दूसरा क्या है एसिड है, ठीक है ना, ऐसे दे रखा है, पहले पानी है उसके बाद में एसिड है। कितना एसिड जोड़ने से पानी और एसिड का अनुपात एक अनुपात पांच होगा, मतलब मुझे मिलाना क्या है, एसिड मिलाना है, मतलब एसिड मिलाना है जिससे कितना हो जाना चाहिए, रेशियो हो जाना, रेशियो एक अनुपात कितना हो जाना चाहिए, पांच हो जाना चाहिए। बोलोगे हाँ सर। इसका मतलब यदि मैं एसिड मिला रहा हूं, यदि मैं एसिड मिला रहा हूं तो पानी नहीं मिलाऊंगा, इसका मतलब पानी नहीं मिलाऊंगा ना, पानी पहले कितना था दो, तो अभी भी कितना रहना चाहिए, देखो यहां पे पानी एक है, यहां पे पानी कितना है एक है, और यहां पे पानी कितना दो, तो पहले पानी था उतना का उतना पानी रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि हम इसके अंदर पानी नहीं मिला रहे, एसिड मिला रहे हैं, पानी को स्तर रख रहे हैं। तो बोलोगे सर ये दो है तो ये भी दो ही होना चाहिए, बोलोगे हाँ सर। तो आप बोलोगे सर इसको दो बनाने के लिए दो से गुणा करोगे तो इसको क्या, इसको भी करना पड़ेगा सर, ये कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। तो पहले एसिड आठ था, अब एसिड आपका कितना हो गया दस हो गया। इसका मतलब कितना लीटर मिला रहे हो, डी दो लीटर मिला रहे हो, यही आपका क्या हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ भाई, पहले दो पानी था तो अभी भी पानी दो ही होना चाहिए, पानी थोड़ी मिला रहे हैं अपन, पानी नहीं मिला रहे, हम क्या मिला रहे हैं यहाँ पे सिर्फ एसिड मिला रहे हैं, ठीक है जी सर। आगे चलो नौ नंबर, ये तो आपका नॉर्मल पर्सन आ गया, ठीक है, मैं यहाँ पे बिल्कुल भी चर्चा नहीं करने वाला, ठीक है, नॉर्मल क्वेश्चन है, आप खुद से बता दो। ये राम ने एक टीवी आठ सौ पचास रुपए में खरीद कर दस प्रतिशत के लाभ पर, लाभ से क्या कर दिया, बोलोगे सर बेच दी, तो विक्रय मूल्य क्या है, ये तो सीधा ही हो गया ना, ठीक है, क्या कि सर आठ सौ पचास पे दस परसेंट लाभ, दस परसेंट लाभ का मतलब कितना हो जाएगा सर, एक सौ दस बटा सौ हो जाएगा, ठीक है सर। बोलोगे सर दो जीरो से दो जीरो कट गया, ग्यारह पाँच कितना हो गया पचपन, बोलोगे सर हासिल की कितनी बच गई पाँच, ग्यारह आठ अट्ठासी, बोलोगे सर कितना बच गया, बोलोगे सर तिरानवे, कितना आ जाएगा तिरानवे, तो आप बोलोगे सर नौ सौ पैंतीस।
यही आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, 935, यही आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। कौन सा मेरे भाई? बी आंसर आपका एकदम सही है। नॉर्मल प्रश्न था, इसमें मैं फोकस नहीं करूंगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, आ जाओ। ये प्रश्न देखो, बहुत ही मजेदार अच्छा प्रश्न, ठीक है जी। देखो सुनना, यदि ए की पूंजी बी की पूंजी का दुगना है, मतलब ए की पूंजी है ना वो बी से दुगना है, बी की पूंजी है ना वो सी की तिगुनी। अरे ये तो बहुत आसान प्रश्न हो गया, मैंने तो सोच रहा था अच्छा लेवल का आएगा, लेकिन ये तो बहुत आसान प्रश्न आ गया। सेरो A ratio B ratio C बताना। देखो समझो, बोलोगे देखो ए तो किस पे डिपेंड कर रहा है बी, बी किस पे डिपेंड कर रहा है सी, ठीक है। तो मैं सी को कुछ ना कुछ मान लेता हूं। देखो सी को मैंने कहा सी एक है। अब देखो क्या बोला, बी है ना बी सी का तीन गुना है, बी है ना बी सी का तीन गुना है, तो कितना आ जाएगा तीन रुपए आ जाएगा। अब क्या बोला, ए है ना ए बी का दुगना है, मतलब ये ए है ना ए, ये बी का दुगना, तो तीन का दुगना क्या हो जाएगा छह। ऐसा ऑप्शन सिर्फ बी आ रहा है, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही नॉर्मल प्रश्न था, बहुत ही इजी प्रश्न था, ठीक है। अच्छा जी, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, ऐसा ही पेपर आने वाला आपके army gd में, कतई घबराने की जरूरत नहीं है। ऐसे सोच रहे हो फाड़ो फाड़ो आएगा, फाड़ो फाड़ो कुछ नहीं आएगा, एकदम इजी नॉर्मल मीडियम लेवल तक का पेपर आ सकता है, इससे ऊपर नहीं आएगा, ठीक है जी। आ जाओ आगे ग्यारह नंबर पे आओ। आयु का प्रश्न फिर देखने को मिला, देखो आयु का प्रश्न फिर देखने को मिला है, ठीक है कीजिए। देखो संकेत और समीर की वर्तमान हम्म संकेत और समीर की वर्तमान आयु में क्रमशः चार अनुपात तीन का अनुपात है। अगर उनकी आयु में दस वर्ष का अंतर हो तो पंद्रह वर्ष बाद उनकी आयु का योग क्या होगा, ठीक है। एक तो कौन है संकेत है, वाह मेरे भाई संकेत, क्या तगड़ा नाम है इसका, संकेत, ठीक है। ये तो संकेत है, ठीक है, ये देखो संकेत। आप बोलोगे सर इसके साथ कौन है, समीर है, ये बेचारा समीर है, ठीक है ठीक है। इनका रेशियो क्या है, इनका रेशियो है चार अनुपात तीन, इनका रेशियो है ना वो कितना है, चार अनुपात तीन का रेशियो है जी गुरुजी, ठीक है। अगर उनकी आयु का अंतर दस है तो भाई साहब इनकी आयु का अंतर कितना है, बोलोगे एक का अंतर है। प्रश्न कह रहा पगला गए हो क्या, ना भाई साहब ऐसा थोड़ी हो सकता है, एक बराबर आ गया दस। तो आप बोलोगे सर ये समीर कितने का है, दस से गुणा करोगे तो भाई साहब समीर आएगा तीस। बोलोगे यस मेरे फौजी भाइयों। सर ये कितना आएगा, ये दस, और ये कितना आएगा सर चालीस। तो समीर है ना, आज संकेत, आज संकेत 40 साल का, समीर 30 साल का है। 15 वर्ष के बाद उनकी आयु का योग क्या होगा? तो इनके 15 वर्ष के बाद की चाहिए, 15 वर्ष बाद की चाहिए तो 15 15 और जोड़ दो। जैसे आप इसमें 15 जोड़ोगे तो सर ये तो कितने का हो जाएगा, 55 का हो जाएगा। और सर जैसे इसमें 15 और जोड़ोगे तो ये कितने का हो जाएगा सर, ये 45 का हो जाएगा। जी गुरुजी, तो दोनों का योग कितना हो जाएगा सर, दोनों का योग पूछा है, दोनों का योग हो जाएगा बी, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 100। तो आपका 100 इसका क्या हो जाएगा मेरे सरो, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई तकलीफ वाली बात यहाँ पे नहीं थी, जैसा जैसा प्रश्न कह रहा वैसे वैसे बढ़ा दीजिए, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। ठीक है, आगे चलें जी सर। येलो भाई साहब, साधारण ब्याज का फिर प्रश्न आया, हमने सोचा चक्रवर्ती ब्याज का आएगा, ये तो आया ही नहीं चक्रवर्ती ब्याज का। ठीक है जी सर, आ जाओ। देखो पर एक लाख पचास हजार रुपए का पांच प्रतिशत वार्षिक साधन ब्याज की दर पर दो वर्षों का मिश्र धन क्या होगा? तो ये तो फॉर्मूला बेस भी कर सकते हो। मिश्र धन पूछा है क्या? अच्छा अच्छा, कोई नहीं है, पहले ब्याज निकाल लो। एक लाख पचास हजार, पचास हजार पे कितना है सर, पांच परसेंट है। फॉर्मूला लगा ना, पीआरटी बटा सौ लगा लो। ठीक है, इससे क्या आएगा, इससे ब्याज आएगा। क्या आएगा हमारा, ब्याज आएगा, ऐसा ही आएगा। ठीक है, दो जीरो से सर दो जीरो क्या हो गई, कैंसिल हो गई। बोलोगे हाँ सर कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। आप बोलोगे सर ये कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस, पंद्रह हजार आएगा हमारा ब्याज आएगा ना, ये ब्याज है पंद्रह हजार, लेकिन हमें ब्याज थोड़ी चाहिए, नहीं सर हमें मिश्रधन चाहिए। मिश्रधन निकालने के लिए एक लाख पचास हजार में, एक लाख पचास हजार में कितना जोड़ दो, पंद्रह हजार जोड़ दो। कितना जोड़ दो मेरे सरों, पंद्रह हजार जोड़ दो। जैसे आप पंद्रह हजार जोड़ोगे तो आपका आंसर आएगा एक लाख पैंसठ हजार। एक लाख पैंसठ हजार आपका क्या आ जाएगा, एकदम करेक्ट आंसर आ जाएगा। सर आप इतनी नजर ऑप्शन पे क्यों रखते हो, प्रश्न को सोल्व किया करो मेरे भाई, नजर ऑप्शन पे रखेंगे तभी तो मजा आएगा। ठीक है, ये एचसीएफ एलसीएम का प्रश्न आया मेरे सरों, किसका आया, एचसीएफ और एलसीएम का। और मुझे उम्मीद है आप धुआं धुआं कर दोगे इसको, तो बिल्कुल ही नहीं बख्शने वाले आप। ठीक है, इस प्रश्न की मत्ती आई है जो हमारे पास रुकेगा नहीं। इधर देखो, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, मतलब दो संख्या है, एक तो थ्री है और एक फोर है, ये दो संख्याएं हैं। इनका क्या गिवन है, बोलोगे सर इनका लघुत्तम गिवन है, तो इनका लघुत्तम दे रखा तो हम भी लघुत्तम ही लेंगे। तो भाई साहब तीन का और चार का लघुत्तम कितना आता है, इनका लघुत्तम है ना बारह आता है, इनका लघुत्तम कितना आता है, बारह आता है सर। ठीक है, और प्रश्न कह रहा है नहीं भाई साहब इसका लघुत्तम ये नहीं आएगा, चार सौ बीस आएगा। तो वन बराबर निकालोगे कितना आएगा, बारह तिया छत्तीस, कितना आएगा, बारह तिया छत्तीस, बच जाएगा छह, बारह पंजे साठ, मतलब एक बराबर पैंतीस आएगा। हमसे बड़ी संख्या पूछा है तो फिर बड़ी संख्या से गुणा करवा दो, बोलोगे सर सत्तर, सत्तर सत्तर एक सौ चालीस, एक सौ चालीस हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि कौन सा ऑप्शन सही है, C option is the correct answer. ठीक है, ये प्रश्न करवा रखे है, कोई डिफिकल्ट वाली बात नहीं, बहुत आसान आसान प्रश्न है। ठीक है जी, ये प्रश्न देखो, इसका जोड़ बाकी का करना है, देखो सिंप्लीफिकेशन का प्रश्न आया, अब कितना नॉर्मली आता है इसलिए आपको नॉर्मली दिया गया है, ठीक है जी सर। इधर देखो इसका हम क्या करते हैं, इलाज कर देते हैं, आ जाओ देखो यही इलाज करेंगे इसका, आगे कहाँ जाएंगे अपन, ठीक है करो जल्दी से, ठीक है। देखो अब सुनना, देखो सात से कैंसिल करें क्या, देखो आप कर लेना, मैं मेरे हिसाब से कर देता हूं, आप है ना इसको गुणा करवा लेना, जोड़ लेना, फिर इनको गुणा करवा के भाग दे लेना, मैं डायरेक्ट कर रहा हूं। देखो कैसे, सात से ये सात कट गया, इधर सात का भाग देंगे, बोलोगे सर सात एक कम सात, सात चौक अट्ठाईस ही आ गया, ठीक है ना, बोलोगे हाँ सात चौक अट्ठाईस। देखो जीरो से ये जीरो कट जाएगा, बोलोगे हाँ सर, दो से काटेंगे तो ये आएगा तैंतालीस और ये आएगा कितना, सात आएगा, ठीक है। आंसर कितना हो जाएगा, पचास। B option is the correct answer, ठीक है जी। अब मैंने कैसे किया है आपको ये ध्यान नहीं करना है, आपको क्या कर लेना है, यदि ऐसे नहीं काट सकते तो पहले गुणा करवा लेना है, ठीक है। गुणा गुणा नहीं करवाओ तो कॉमन लेके कर सकते हो, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। तो पहले आप गुणा करवा लेना या कॉमन ले लेना, ठीक है, जो भी आपकी इच्छा है, मन है, जिस प्रकार से करने का प्रश्न वैसे कर लेना, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। मैंने आंसर बता दिया, आंसर कितना आने वाला है इसका फिफ्टी, ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है जी। इसको गुणा करवा लेना, फिर इसको ऐड कर देना, फिर ये गुणा करवाओगे तो एक सौ चालीस आएगा, इसका भाग दे देना तो आपका आंसर कितना आएगा, फिफ्टी आएगा। मैंने डायरेक्ट कर दिया, यदि आप मेरी बात को समझ पाए तो मैंने कैसे कैंसिल किया वो अनुमान आप लगा सकते हो, ठीक है जी। आ जाओ, ये लो भाई, आप घड़ी के प्रश्न आना स्टार्ट हो गए हैं जी सर। घड़ी की हम कर देंगे धुआं धुआं, ठीक है। इधर देखो घड़ी के प्रश्न जी, आ जाओ। एक घड़ी में सात बजकर तीस मिनट दिखा रहा है, देखो घड़ी बनाते हैं, देखो ये आपकी घड़ी है भाई साहब, ये आपकी घड़ी है। घड़ी में देखो, घड़ी में ध्यान से सुनना, घड़ी में हमें बजाना छह बारह नौ तीन सात, मतलब साढ़े कितना बजाना, साढ़े सात। तो साढ़े सात कैसे बजेगा मेरे शेरों, साढ़े सात यू बजेगा, साढ़े सात यू बजेगा, ठीक है जी सर, कोई तकलीफ वाली बात नहीं। अब बोलोगे कि सर बज गया साढ़े सात बजा दिया मैंने, यदि मिनट की सुई पश्चिम में है तो मिनट की सुई कौन सी है, मिनट वाली तो लंबी सुई है, इसको क्या दे दिया पश्चिम। आप मुझे बताओ ये रियल में पश्चिम होता किधर है, रियल देखो रियल है ना, रियल कंडीशन ये होती है, ये पश्चिम होता है, ये पूर्व होता है और ये दक्षिण होता है और ये मेरे शेरों क्या होता है, ये उत्तर होता है। रियल कंडीशन ये है। तो पश्चिम यहां होता है, ये पश्चिम को मैंने शिफ्ट कहां कर दिया, यहां कर दिया, मतलब पश्चिम यहां होता है, यहां इस शिफ्ट मैंने कहां कर दिया, इसको यहां कर दिया। तो फिर दक्षिण को आगे शिफ्ट कर दो, ऐसे दक्षिण को आगे शिफ्ट कर दो तो यहां पे क्या आएगा, फिर दक्षिण आएगा, ठीक है। अब बोलोगे सर पश्चिम के सामने कौन आएगा, पूर्व आएगा, और दक्षिण के सामने कौन आएगा, उत्तर आएगा, उत्तर। तो ये किसके बीच में आ रही है, बोलोगे कि सर ये जो बीच में आ रही है ना, ठीक है, एक बार मैं चेक कर लूं, लिखा तो सही है ना। बोलोगे पश्चिम को मैंने पश्चिम यहां होता आगे शिफ्ट कर दिया, दक्षिण फिर इससे आगे शिफ्ट हो जाएगा, पूर्व इससे आगे शिफ्ट हो जाएगा, उत्तर उधर चला जाएगा, ठीक है।
बोलोगे हाँ सर। अब आप बोलोगे कि सर यहां से जो घंटे वाली सुई आ रही है ना, ये घंटे वाली सुई ये किन के बीच में आ रही है? ये उत्तर और पश्चिम के बीच में आ रही है, उत्तर और पश्चिम के बीच में आ रही है। तो ये बीच वाली दिशा कौन सी हो जाएगी फिर? उत्तर पश्चिम हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी मेरे सेरो? उत्तर पश्चिम हो जाएगी, जो कि कौन सा ऑप्शन सही है? C option is the correct answer हो जाएगा। बोलोगे हाँ सर, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है, हम आसानी से कवर कर सकते हैं। बहुत बहुत अच्छी बात है, ठीक है, ज्यादा टाइम नहीं देंगे, ठीक है, आगे चलते हैं। सोलह नंबर देखो, ये अल्फाबेट का प्रश्न आया, मुझे उम्मीद है कर दोगे, कोई तकलीफ वाली बात नहीं, ठीक है जी, आ जाओ। ठीक है, देखो दिख जाएगा प्रश्न तो है ना, मैं छोटा कर देता हूं ताकि मैं प्रश्न को कर सकूं। देखो ये लिखा है N N O I D A D A, इसको क्या लिखा है इस बंदे ने? इस बंदे ने लिखा S T N I F लिखा, एन आई एफ लिखा है सर, ठीक है। ये कितने नंबर का होता है? फोर्टीन, ये फिफ्टीन, ये नौ नंबर, ये चार नंबर, एक नंबर, ये छः, ये नौ, ये फोर्टीन, ये बीस और ये कितना होता है? उन्नीस। देखो यहाँ पे उन्नीस है और यहाँ पे चौदह है, यहाँ पे चौदह, यहाँ पे उन्नीस है, तो कितना जोड़ रहा है इस टर्म में? ये पांच जोड़ रहा है। बोलोगे हाँ सर। यहाँ पर भी कितना जोड़ रहा है? पांच। यहाँ पर भी कितना जोड़ रहा है? पांच। यहाँ पर भी कितना जोड़ रहा है? पांच। और यहाँ पर भी कितना जोड़ रहा है मेरे सिरो? पांच जोड़ रहा है। जी सर, हमें किसका निकालना है? हमें निकालना है M double E R U T का निकालना है। तो नंबर लगा के भी कर सकते हो, तेरह, पांच, पांच, अट्ठारह, इक्कीस और बीस। तो बोलोगे कि सर हम लास्ट वाले से देख लेते हैं, वैसे हमें पांच पांच जोड़ना है ना, तो देखो लास्ट का यहाँ पे अलग आ रहा है, देखो यहाँ पे एक्स दे रखा है, एक्स दे रखा है, यहाँ पे वी दे रखा है और यहाँ पे वाई दे रखा है। तो लास्ट से उल्टा चलते हैं, क्या पता हमें पूरा ना निकालना पड़े, ठीक है जी। तो आप बोलोगे सर सब में पांच पांच जोड़ रखा है, तो इसमें भी हम पांच जोड़ते हैं। तो आप बोलोगे सर बीस और पांच कितना होता है? सर बीस और पांच कितना होता है? बोलोगे सर बीस और पांच हो जाएगा आपका कितना? छब्बीस। बोलोगे हाँ सर पच्चीस हो जाएगा। तो पच्चीस नंबर पे कौन आएगा? पच्चीस नंबर पे वाई आएगा। बोलोगे हाँ सर, तो लास्ट में वाई होना चाहिए। बोलोगे सर एक ही ऑप्शन है, कौन सा? सी। इसलिए ये अनुमान लगाया, हमें पूरे करने की आवश्यकता ही नहीं थी, ठीक है। पूरा निकालना चाहो तो सब में पांच पांच जोड़ दो। मैंने देखा लास्ट का अलग है, यहाँ पर अलग है, यहाँ पर अलग है, सब अलग अलग दे रखा है, तो फिर हम किससे कर लेते हैं? लास्ट वाले से कर लेते हैं, ज्यादा बेहतर रहेगा, हमें एक ही ऑप्शन करना पड़ेगा। तो D option is the correct answer, ठीक है जी। सत्रह नंबर हमारा रैंकिंग टेस्ट का प्रश्न आया मेरे सिरो, सत्रह नंबर रैंकिंग टेस्ट का प्रश्न आया है। इस रैंकिंग टेस्ट के प्रश्न को अपन कैसे करेंगे, ध्यान से समझ, ठीक है जी। किसी कक्षा में राम बाएं से बीसवां तथा दाएं से उसका तीसवां स्थान, तो बताओ पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं, ठीक है। मैंने बताया था कभी भी कुल निकालना हो तो क्या कर दो, लेफ्ट प्लस राइट माइनस एक, मतलब दायां बायां को जोड़ दो और एक घटा दो। सर कितना दे रखा है, लेफ्ट कितना है सर बीस, राइट कितना है सर तीस, माइनस कर दो एक, बोलोगे सर कितना आएगा उनचास, दिस करेक्ट आंसर। तो आप बोलोगे सर सी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा मेरे सरो, C option is the correct answer, ठीक है, कोई तकलीफ वाली बात नहीं, ठीक है सर। आगे चलते हैं।
ओ लोग का प्रश्न आया है यहाँ पे, इस लोग के प्रश्न की भी हमें क्या करनी है, धुआं धुआं करनी है मेरे शेरों। तो ये लोग का प्रश्न, तो लोग का प्रश्न बड़ा प्यारा प्रश्न है, ठीक है, ये आसान प्रश्न है। तो लोग के प्रश्न को मैंने क्या बताया था, देखो नीचे क्या लिखा हुआ है, एक्स लिखा हुआ है, तो एक्स लिख दो, नीचे एक्स लिखा हुआ एक्स लिख दो, बाकी को इधर, इसको इधर ट्रांसफर कर दो और इसको इधर ट्रांसफर कर दो। बोलोगे सर ट्रांसफर करेंगे तो इधर थ्री आएगा, इधर आएगा एक सौ पच्चीस। तो आप बताओ मैं एक्स का क्या मान रखूं, मैं x का क्या मान रखूं जिसका क्यूब करने पर 125 आ जाए। देखो चार रखूंगा तो चार का क्यूब तो चौसठ होता है, पांच रखूंगा तो पांच का क्यूब कितना होता है 125, तो अर्थात मैं पांच रखूंगा, बोलोगे सर पांच रखूंगा तो पांच का क्यूब कितना होता है मेरे सिरो 125 होता है, वही हमारा क्या हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ कोई तकलीफ वाली बात नहीं है जी सर। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, ये लो, ये सीरीज का प्रश्न है, ये सीरीज का शायद मैंने एक आपको टेस्ट में करवा रखा है, ये आपका एच डब्ल्यू रहेगा, ठीक है जी सर। हिंट दे देता हूं, एक बार घटा रहा है और एक बार जोड़ रहा है, ठीक है जी सर। हिंट क्यों दे रहे हो सर, ठीक है। इधर देखो एच डब्ल्यू है, कर लेना ये नंबर मुझे बताना, ठीक है, अपन उन्नीस ही करेंगे, ठीक है। इसमें बीस क्वेश्चन थे नहीं, एक क्वेश्चन आगे है नहीं शायद, है तो मैं देख लेता हूँ, नहीं है, ठीक, उन्नीस ही है, अच्छा जी कोई प्रॉब्लम नहीं, कर लेना ही, बताओगे सारे कमेंट में। अब देखो इतना इजी पेपर मैंने आज मैथ्स का पेपर लिया गया, बहुत इजी लिया गया, तो इजी में आपके कितने सही हैं, कितने गलत हैं, कितने स्किप किए, आपको कितने नंबर मतलब एकदम करेक्ट आपके कितने हैं, ठीक है, ये आप इस चीज का कमेंट में जिक्र करोगे मेरे बिल्कुल भाई, ठीक है। फिर आपका आकलन किया जाए कि अभी कितनी तैयारी करनी है, कितनी तैयारी बाकी है, कितनी करानी है, और इसका उसके साथ आंसर भी देना है। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जी जान से मेहनत करते रहिए। अब की बार हमें फौजी बन के दिखाना है और भारत माँ की शरण में जाना है वर्दी पहन के। जय हिंद, वंदे मातरम।